तो अगर आप विंडोज़ कंप्यूटर या फिर लैपटॉप यूज करते हैं तो आज का यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि आज की इस video में हम आप लोग के साथ कुछ पाँच छः सॉफ्टवेयर शेयर करेंगे जो आपके हर रोज़ को काम को ज़्यादा आसान कर देगा। तो कौन-कौन सा सॉफ्टवेयर से और इसका क्या काम है, कैसे यूज करना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, सारे के सारे चीज़ इस video में हम लोग कवर करने वाले हैं। और जितने भी सॉफ्टवेयर्स के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस video में, सारे के सारे सॉफ्टवेयर जो है बिल्कुल फ्री है और हर एक जो विंडोज़ के ऑपरेटिंग सिस्टम में भी ये काम कर जाएगा, चाहे आप windows 7 यूज करते हो, चाहे आप windows 10 या फिर 11। तो कौन सा कौन सा सॉफ्टवेयर से है, कहाँ से क्या डाउनलोड करना है, कहाँ से क्या कुछ करना है, चलिए हम लोग इस video में देख लेते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि आपको सारे के सारे चीज़ जो है डिटेल्स में जानने को मिले। तो वीडियो में अगर आप पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करते पहले क्लिक कर दीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। टॉप windows software के लिस्ट के सबसे पहला जो सॉफ्टवेयर है वो है Wise JetSearch. तो अगर आप कंप्यूटर में कोई भी फाइल या फिर कोई वीडियो, कोई ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स आप ढूंढ रहे हैं तो हम लोग क्या करते हैं, फाइल मैनेजर में जाकर हम लोग Search कर सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत आपको दिक्कत देखने को मिलता है। लेकिन अगर आपको एडवांस टाइप के Search करना है तो Wise JetSearch software को आप यूज कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है और इसको आप एक क्लिक में इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद ऊपर भी आपको एक इस टाइप से Search बटन मिलेगा, तो आप इधर भी अपना कीवर्ड टाइप करेंगे जो भी Search कर रहे हैं, तो उससे आपका जो है कि Search रिजल्ट मिल जाएगा। ठीक है, इधर से आप सिंपल सा अपना जो जिस जिस ड्राइव का आप सॉफ्टवेयर मतलब जो भी आप Search करना चाहते हैं वो आप चूज कर लेंगे। जैसे कि मेरा लोकल डिस्क सी है, लोकल डिस्क डी है, अगर आपका कोई यूएसबी भी एंटर है मतलब पेन ड्राइव वगैरह, तो वो भी इस जगह आपको लिस्टेड हो जाएगा। उसके बाद सिंपल सा इनपुट कीवर्ड बॉक्स में आपको अपना कीवर्ड Search कर देना है। जैसे कि मैं सिंपल सा कोई फ़ोटो Search कर देता हूँ इस टाइप से, उसके बाद Search कर देता हूँ तो क्विकली आपके कंप्यूटर में काफ़ी सारे फ़ोटो होंगे, तो वो सारे सारे फ़ोटोज़ का जो है आपको लिंक मिल जाएगा, मतलब देखने को मिल जाएगा और लोकेशन भी मिल जाएगा किस लोकेशन पे ये जो है फाइल आपका है। तो आप अगर पर्टिकुलर कोई फ़ोटो का नाम आपको पता है और आप वही ढूंढ रहे हैं तो आप सिंपल सा वो टाइप कर देंगे इस जगह से, तो आपको वो फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैं इस जगह लिख देता हूँ ट्वेंटी के बी, ट्वेंटी के बी फ़ोटोज़ कैसे बनाएं, उसके बाद एंटर कर देंगे तो इस नाम से जितने भी फ़ोटोज़ होगा वो सारे के सारे फ़ोटो आप देख पा रहे होंगे। इसके ऊपर आप इसको आप इजीली फाइंड कर सकते हैं कि ये जो फ़ोटो है ये कहाँ पर सेव है। तो इस टाइप से आप इस टूल का यूज कर सकते हैं किसी भी फाइल को ढूंढने के लिए। साथ ही ये आपको ऊपर भी मिल जाता है, इससे भी आप Search कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी एक सॉफ्टवेयर है, तो इसका आप उपयोग कर सकते हैं। डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सेकंड जो सॉफ्टवेयर है जो हर एक विंडोज़ यूज़र के पास होना ही चाहिए वो है Recuva. क्योंकि हम जब कंप्यूटर यूज करते हैं तो कंप्यूटर में कई कई तरह के हम लोग फ़ोटोज़ वीडियोज़, फाइल्स, डॉक्यूमेंट्स हम लोग स्टोर करके रखते हैं और गलती से कुछ फाइल्स डिलीट भी हो जाता है, यानी कि रिसाइकिल बिन से भी डिलीट हो जाता है। तो अगर आपके कंप्यूटर से कोई भी फाइल या फिर कोई ज़रूरी फ़ोटो वीडियो डिलीट हो चुका है और आप उसको रिकवर करना चाहते हैं वो भी बिल्कुल फ्री में, तो आपके लिए Recuva एक बेस्ट सॉल्यूशन ऑप्शन हो सकता है। तो ये सॉफ्टवेयर बिल्कुल फ्री है, इसको आप सिंपल सा डाउनलोड कर लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उधर से डाउनलोड करके इसको सिंपल सा इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद इस टाइप से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा, आ जाएगा, नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद आप किस टाइप से फाइल को सर्च करना चाहते हैं, मतलब रिकवर करना चाहते हैं, wall files, picture, music, documents, video, कोई कंप्रेस फाइल, ईमेल, जो भी आप सर्च करना चाहते हैं, मतलब रिकवर करना चाहते हैं, वो आप चूज कर लेंगे। उसके बाद सिंपल सा आपको जो है कि इधर से जो भी है नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद I am not sure को चूज कर लेंगे। अगर आपको श्योर है कि कहाँ से आपका फाइल डिलीट हुआ था, वो लोकेशन अगर आप चूज कर देंगे तो आप कर सकते हैं, इससे आपको और फास्ट रिकवर हो जाएगा। अगर रिसाइकिल बिन से कोई फाइल आपका डिलीट हो चुका है, उसको आप रिकवर करना चाहते हैं तो आप वो भी चूज कर सकते हैं। अगर आपको कुछ नहीं पता है कहाँ से डिलीट हुआ है तो I am not sure, उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद आपको जो है कि इनेबल डीप स्कैन पर क्लिक कर देना है, उसके बाद स्टार्ट बटन पर क्लिक कर देना है। तो इस टाइप से आपके कंप्यूटर को मतलब फुल स्कैन करेगा डीपली। और अब आप देख सकते हैं लगभग जो है कि 31,000 से भी ज़्यादा फाइल ये स्कैन करेगा, 3 लाख से भी ज़्यादा फाइल करेगा, स्कैन करेगा। उसके बाद आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स, फोटोज़ वगैरह रिकवर करने के लिए, डेटा रिकवर करने के लिए आप ये सॉफ्टवेयर का उपयोग कर सकते हैं। 100% free software है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नंबर 3 जो सॉफ्टवेयर है ये हर एक विंडोज़ कंप्यूटर के पास होना ही चाहिए, खासकर अगर आप windows 10 और windows 11 यूज करते हैं। तो हाल ही में जो माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है जिसका नाम है PC Manager. तो ये बहुत ही एक पावरफुल टूल है, बहुत छोटा सा टूल है, लेकिन इसका जो काम है आप इसको एक बार यूज करेंगे तब भी आपको पता चल जाएगा। ये आपको अपना जो है ऐप स्टोर में देखने को मिल जाता है। ऐप स्टोर में जाकर आप easily Microsoft PC manager search करेंगे तो ये सॉफ्टवेयर आपको मिल जाएगा। सीधा आपको इधर से गेट बटन पर क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को आपको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लेना है। इसके लिए आपको किसी टाइप से लॉगिन वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा आप इसको ओपन कर लेंगे इस बटन पर क्लिक करके। उसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप से ऑप्शन आएगा, आप स्किप या फिर ओके कर सकते हैं। तो आपके सामने PC Manager खुल जाएगा। तो इस जगह से आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। आपको लेफ्ट साइड में होम, प्रोटेक्शन, स्टोरेज, ऐप्स और टूल बॉक्स, ठीक है, ये सारा सेटिंग्स वगैरह, ये सारा सारा चीज़ आपको देखने को मिल रहा है। तो होम में आपको क्या कुछ मिल रहा है आप देख पा रहे हैं। अगर आपको पीसी को बूस्ट करना है तो आप सिंपल सा बूस्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा, आपका जो है मेमोरी का जो यूजेस है वो थोड़ा बहुत क्लीन हो जाएगा, टेम्पोररी फाइल क्लीन होगा और आपके कंप्यूटर में जो स्पेस है वो आपका फ्री हो जाएगा। तो बूस्ट बटन पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं लगभग जो है कि 800 MB के फाइल था, जो टेम्पोररी फाइल था वो आपका क्लीन हो चुका है। और आप देख सकते हैं मेमोरी जो मेरा यूज़ हुआ था वो भी इधर डिक्रीज हो रहा है। तो ये टूल के माध्यम से आप जो है कि टेम्पोरेरी फाइल वगैरह रिमूव कर सकते हैं। साथ ही आप अपना जो है कि process, health check, deep clean, मतलब अगर आपको अपना ड्राइव को क्लीन करना है तो आप वो क्लीन कर सकते हैं। स्टार्टअप अगर कोई ऐप है उसको अगर आपको ऑफ डिसेबल वगैरह करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। उसके बाद प्रोटेक्शन के अंदर आपको जो है कि विंडोज़ का अपडेट, ठीक है, default browser settings, task bar repair, अगर टास्क बार काम नहीं कर रहा है तो रिपेयर कर सकते हैं। ये सारे सारे चीज़ आप कर सकते हैं। साथ ही आपको स्टोरेज में जाकर आप अपना जो है कि स्टोरेज को क्लीन कर सकते हैं। अगर आपका स्टोरेज फुल हो चुका है, कोई भी ड्राइव अगर आपका फुल हो चुका है तो उस पर से आप फालतू का चीज़ को रिमूव करके आप डुप्लीकेट फाइल को रिमूव कर सकते हैं। ये सारा सारा चीज़ करके आप अपने जो है कंप्यूटर का स्टोरेज है उसको आप क्लीन कर सकते हैं। साथ ही ऐप्स में जाकर आपको अलग-अलग जो है कि टूल मिलेगा, जैसे कि अनइंस्टॉल ऐप मिलेगा, इधर से आपको जो है कि वेब स्टोर मिल जाएगा, स्टार्टअप ऐप मिलेगा और सारे सारे चीज़ आपको देखने को मिल रहा है। टूल बॉक्स में आपको स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट का फोल्डर, नोटपैड खोल सकते हैं, कैप्शन का कैलकुलेटर खोल सकते हैं इसी ऐप के माध्यम से, ठीक है। एज का क्विक लिंक मिल जाएगा। इस टाइप से आपको अलग-अलग टूल, अगर इमेज सर्च करना होगा तो वो वेदर वगैरह आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको सेटिंग्स को रीस्टार्ट मतलब रीसेट करना है तो ये भी आप इधर का ऑप्शन आपको दिया गया है। साथ ही सेटिंग्स, तो सेटिंग्स में भी आप थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं। ये सारे सारे चीज़ है। तो आपको अगर PC Manager पसंद आया तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल एक टूल है और बिल्कुल फ्री है। नंबर फोर जो सॉफ्टवेयर है ये इसका नाम है Wise Auto Shutdown. तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एक सॉफ्टवेयर है और बहुत पहले से ये चल रहा है। अगर आप windows 7 भी यूज़ करते हैं तो उसमें भी ये काम करेगा, windows 10, 11 हर एक विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम में ये काम कर जाएगा। इस टूल के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, इसका नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि ये टूल काम क्या करेगा। तो इस टूल के माध्यम से आप अपने कंप्यूटर को ऑटोमेटिकली शट डाउन कर सकते हैं। मतलब टाइम सेट कर देंगे तो टाइम सेट, जो टाइम सेट करेंगे उस टाइम के अंदर आपका जो कंप्यूटर है वो शट डाउन होगा। अगर रीस्टार्ट सिलेक्ट किया होगा तो रीस्टार्ट होगा, अगर लॉग ऑफ करना है तो लॉग ऑफ करना होगा, स्लीप, लॉक स्क्रीन जो भी आप चूज करेंगे और एक टाइम आप सेट कर देंगे तो उसी टाइम के बीच आपका कंप्यूटर शट डाउन, रीस्टार्ट या फिर स्लीप लॉक हो जाएगा। तो सिंपल सा इंटरफेस है, ये सॉफ्टवेयर फ्री वर्जन में आपको मिल जाएगा। आप जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस लिंक पर जाकर क्लिक करके Auto Shutdown सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद इधर से आपको रीस्टार्ट शटडाउन जो भी करना है वो कर लेंगे और इधर से आपको जो है कि एक जो डेट टाइम है वो आपको सेट कर देना है कि कौन सी डेट में आप कितने बजे कंप्यूटर को शटडाउन करना चाहते हैं। इधर आपको डेट दिया गया है, टाइम दिया गया है, कितने मिनट कितने सेकंड के अंदर आपको ये डिलीट मतलब शटडाउन करना है।
उसके बाद आपको जो है टास्क, स्टार्ट टास्क पर क्लिक कर देंगे तो ये जो है काम करना शुरू कर देगा। अब कंप्यूटर छोड़कर किसी भी जगह आप चला जाइएगा तो आपने जो टाइम सेट किया था उसी टाइम में कंप्यूटर खुद से जो है शट डाउन हो जाएगा। तो अगर आपको ऑटो शट डाउन का सॉफ्टवेयर चाहिए होगा तो ये सॉफ्टवेयर आपके लिए बेस्ट है, फ्री है, आप इसको अपने कंप्यूटर में रख सकते हैं, कभी भी आपका काम में आ सकता है। नंबर पाँच जो सॉफ्टवेयर है ये काफ़ी यूज़फुल एक सॉफ्टवेयर है। मतलब अगर आप कंप्यूटर के अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर, कोई भी प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करना चाहते हैं तो बेसिकली आपको अपने विंडोज़ कंप्यूटर में जाकर, सेटिंग्स में जाकर, इधर आपको ऐप्स में जाकर, अनइंस्टॉल पर जाकर आपको एक एक करके ढूंढ कर आपको उसको अनइंस्टॉल बटन पर क्लिक करना होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये सारे सारे चीज़ आप नहीं करेंगे, आप इधर से ही एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो भी आपको सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल करना है उसको आप टेक मार्क देंगे, अनइंस्टॉल बटन पर क्लिक करेंगे और अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो Wise Program Uninstaller software आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि ये जो सॉफ्टवेयर है इसको सिर्फ और सिर्फ अनइंस्टॉल करने के लिए, प्रोग्राम को, सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करने के लिए ही बनाया गया है। तो जो भी आप सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करेंगे ये सॉफ्टवेयर क्लीन तरीके से उस सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर देगा। और जो सॉफ्टवेयर आपके ये जो डिफ़ॉल्ट जो अनइंस्टॉल प्रोग्राम है इस जगह से अनइंस्टॉल नहीं होता है, वो सॉफ्टवेयर भी आपके इस जगह से सॉफ्टवेयर जो है अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो जो कुछ सॉफ्टवेयर होता है कंप्यूटर के अंदर जो आप चाहकर भी अनइंस्टॉल नहीं कर सकते, तो वो सॉफ्टवेयर जो है कि आपके इस जगह से ईजीली जो है अनइंस्टॉल हो जाएगा। जैसे कि इस जगह आपको काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर देख, जितने भी कंप्यूटर में है वो सारा सॉफ्टवेयर आपको देखने को मिल जाएगा, सर्च भी कर सकते हैं। तो अनइंस्टॉल करने के लिए ये सॉफ्टवेयर आप यूज कर सकते हैं। फाइनल जो सॉफ्टवेयर है जो काफ़ी यूजफुल है और ये जो बोनस की तरह आपको मैं दे रहा हूँ ये सॉफ्टवेयर, तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये हर एक कंप्यूटर में होना बहुत ही ज़रूरी है। इसका नाम है Universal File Viewer. ये नाम जो है, ये नाम से थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप किसी टाइप के भी फाइल हो उसको आप ओपन कर सकते हैं इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से। जैसे कि मान लीजिए आपके कंप्यूटर में कोई ऑफिस का फाइल है, एक्सेल फाइल है, वर्ड फाइल है और आप उसको ओपन करने जाते हैं और आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नहीं है, मतलब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल नहीं है, वर्ड नहीं है, तो आपको कैसे पता चलेगा, कैसे ओपन करेंगे वो फाइल? तो वो जो फाइल है उस फाइल को आप इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास पीडीएफ आपको देखना है, आपके पास पीडीएफ भी और सॉफ्टवेयर नहीं है, तो उसको आप कैसे देखेंगे, तो आप इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से देख सकते हैं। तो इस टाइप से जैसे जिप फाइल हो गया या फिर फोटो व्यूज़ हो गया, कि टेक्स्ट डॉक्यूमेंट हो गया या फिर कोई वीडियो वगैरह हो, हर टाइप के जो है फाइल ये जो सॉफ्टवेयर ये सपोर्ट कर लेता है। जैसे कि मेरा इधर एक जो है कि एक्सेल का फाइल है तो मैं इसको चूज कर लेता हूँ, सॉरी इधर से।
चूज कर लेता हूँ एक्सेल को। तो एक्सेल आप देख सकते हैं लोडिंग हो रहा है। आप देख सकते हैं मेरा जो है एक्सेल फाइल है वो ओपन हो चुका है। तो इसी टाइप से आप कोई भी फाइल फॉर्मेट हो उसको आप इजीली इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से ओपन कर सकते हैं। तो ये सॉफ्टवेयर भी आपको लगभग फ्री मिल जाता है, तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है और आप इसको डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे और किसी भी फाइल को ओपन करना हो आप इजीली ओपन कर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। और ये जो पाँच छः में सॉफ्टवेयर आप लोगों के साथ शेयर किया है तो इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर सबसे ज़्यादा आपको यूज़फुल लगा आप वो कमेंट करके ज़रूर बताना, और कौन-कौन सा सॉफ्टवेयर आप अपने कंप्यूटर में आज ही इंस्टॉल करने वाले हैं वो भी कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना। अगर आपको इसी टाइप के सॉफ्टवेयर से रिलेटेड और भी वीडियो चाहिए होगा तो कॉमेंट करके आप, आप हमसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपको इस कैटेगरी के ऊपर, इस सॉफ्टवेयर के ऊपर आपको वीडियो चाहिए, तो हम कोशिश करेंगे उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने की। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। थैंक्स।